हेलो एवरिवान वेलकम टू अर्केस्टीक आज की वीडियो में हम देखेंगे नर्सरी इंग्लिश वॉक्षीट का पार्ट टू पार्ट वन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी नर्सरी में बच्चों को ट्रेसिंग, अलफाबेट्स, एडन्टिफिकेशन औ यहां पर बच्चों को अलफाबेट दिये हुए है और लेटर वाई को बच्चे को एडन्टिफाई करना है, जैसे लेटर वाई को यहां पर वाई, इस तरह से बच्चे को वाई एडन्टिफाई करना है, इस एक्टिविटी से बच्चे लेटर एडन्टिफिकेशन सीख ज तो यहां पे X for X mastery, kite, A for kite, lotus, L for lotus, fish, F for fish, the sound of F is fur, यह रही हमारी second colorful worksheet, इसमें पहला question है, find and color all the letter in green and all the number in rare, यहां पे मैंने letter और number एक साथ दिये हुए है, तो बच्चे को letter को green color करना है और जो जितने number है उसको rate color करना है, जैसे कि A, A को letter, यह letter है इसलिए उसको circle करेंगे और उसमें green color और one, one यह number है इसको rate color करेंगे, इससे बच्चे नमबर और letter में difference करना सीख जाएंगे और साथी साथ coloring भी कर पाएंगे, next है join A to Z and color the picture, तो यहां पे मैंने A to Z दिया हुआ है, तो बच्चे को dot join करना है और उससे picture form करना है, जैसे A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, इस तरह से पूरा उनको Z दप dots join करना है, और एक colorful picture बनाना है और बात में उसको color करना है, यह रही हमारी third box sheet, इसमें पहला question है, trace the pattern, यहां पे मैंने pattern दिये हुए है, वो बच्चे को trace करना है, नरसरी में बच्चे को tracing सिखाई जाती है, ताकि उनकी pencil holding अच्छे से हो जाए, और साथी साथ उनकी handwriting भी improve हो जाए, इसलिए उनकी जादा से जादा tracing के आप practice लीजिए, ताकि वो अच्छे से alphabet लिख पाए, next is circle the correct picture, यहां पे मैंने pictures draw किये है, बच्चे को later के according picture को circle करना है जैसे कि Z, Z से क्या होता है, Z, तो यहां पे Z को circle करेंगे, M, M से क्या होगा, rat, tap और mango, M for mango, I, flower, apple, igloo, igloo, T है, तो ice cream, tree और pencil, तो यहां पे T को circle करेंगे, tree को करेंगे, T for tree, इस तरह से बच्चो को circle करना है, इस से बच्चो को phonics on भी revise हो जाएंगे, यह रही हमारी fourth worksheet, इसमें पहला question है, match the letter with correct picture, यहां पे मैंने pictures draw किये है, और यहां पे बीच में letter लिखा हुआ है, तो बच्चे को picture जो है, उसका first letter इसके साथ मैच करना है, जैसे हां पे butterfly, butterfly का spelling B से start होता है, then car, car का spelling C, grapes, grapes G, apple A, cake C, then strawberry S, इस तरह से हम बच्चो को phonics on की भी प्रैक्टिस करवा सकते हैं, C का phonics on है, go, next is odd one out, यहां पे मैंने letter दिये हुए, जो letter odd है, उसको हम circle करेंगे, जैसे कहां पे B, D, B, B, यहां पे D odd है, तो हम इसे circle करेंगे, next is P, P, P and Q, तो यहां पे Q को हम circle करेंगे, इस तरह से बच्चे को odd one को circle करना है, next is match the letters, यहां पे बच्चे को जो same letter है, उसको match करना है, जैसे कहां पे E, यहां पे E कहां है, तो E, यहां पे E को match करना है, G, J, L, then N, यह रही हमारी last worksheet, इसमें पहला कोशन है, identify the picture and write the letter in the box, यहां पे pictures दिये हुए है मैंने, तो picture को identify करना है, और यहां पे correct letter बच्चे को लिखना है, जैसे कि लेमन, lamp, lock, L, tap, top, tub, T, mango, moon, mug, M, bat, book, ball, B, next है, join the dots and make a letter, यहां पे मैंने four line का pattern दिया हुआ है, ताकि बच्चे को four line में लिखने की practice हो जाए, तो यहां पे dots है, तो बच्चे को join करना है और उससे later form करना है, जैसे कि A, B, C, D, E, इस तरह से, तो आज हमने इस वीडियो में देखा nursery English worksheet, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो please like और share जरूर कीजिए, और अगर चैनल पे नए है तो subscribe जरूर कीजिए, thank you.